नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज रीजनिंग का चौबीसवां दिन का वीडियो है। आज से हम लोग नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है कोडिंग डिकोडिंग। कोडिंग डिकोडिंग पर कुल चार टाइप की सवालें आती हैं। चारों टाइप को हम एक एक पार्ट में करके, यानी कि चार भागों में करके आपको समझा देंगे, पूरी बात समझ में आ जाएगी। देखिए, रीजनिंग का ये जो टॉपिक है बहुत महत्वपूर्ण है, हर परीक्षा में यहाँ से सवाल जरूर आती है। इसलिए अगर आप इसे सीख गए तो मान लीजिए कि रीजनिंग के चार नंबर या चार प्रश्न, जहाँ पे पचास प्रश्न आता है रीजनिंग का, वहाँ पे कम से कम चार प्रश्न कोडिंग डिकोडिंग से जरूर रहेगा। हर टाइप से एक प्रश्न, कभी-कभी ज़्यादा भी हो जाता है। तो मैं आपको बहुत सरल से कठिन की ओर ले जाऊंगा, अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। पहले आप ये समझिए कि कोडिंग डिकोडिंग का मतलब क्या होता है। देखिए, कोडिंग का मतलब होता है, देखिए कोडिंग का मतलब होता है कोड करना, यानी कि कोई ऐसा चीज बना देना जो सिर्फ आप जानते हो या जिसके पास पहुंचाना चाह रहे हैं वो जानता हो। यानी किसी भी अक्षर का किसी दूसरे अक्षर में रूपांतरण कर देना, या किसी अंक का दूसरे अंक में रूपांतरण कर देना, या किसी बात को दूसरे बात में कह देना कोडिंग है। और सामने वाला उस बात को जो आप कहना चाह रहे हैं उसको वो समझ जाए, यही डिकोडिंग है। जैसे आतंकवादी लोग जब बात करते हैं तो आपके बीच में ही बात करेंगे, लेकिन आप समझ नहीं पाएंगे कि वो लोग क्या बात कर लिए। चौराहे में बैठे रहेंगे, बाजार में बैठे रहेंगे, बात करेंगे कि कल तुमने क्या खाया था, तो बोलेगा कल हमने समोसा खाया था। तो आपको लगेगा कि यार ये तो समोसे पे बात कर रहे हैं, लेकिन नहीं, उनका समोसा खाने का कुछ और मतलब है, कल का कुछ और मतलब है। वो मतलब क्या है, वो अपने से वो फिट किए हुए हैं। इसी को कभी-कभी बोला जाता है सांकेतिक भाषा। जैसे अगर हम मान लीजिए ये क है और क को हम बना दें जीरो, और मैं है, मैं को हम बना दें ऐसे, ठीक है, और ल है, ल को हम बना दें ऐसे। मान लीजिए, अब देखने में ये लग रहा है, अगर इसको लिख दिया जाए तो ओ एल यू, अब देखने में तो ओ एल यू लग रहा है ये, है ना, ओलू पढ़ेंगे। अब हम किसी को लिख कर दे दें कि कल हमको ओलू मिला था, तो इस दुनिया का कोई भी व्यक्ति नहीं जान पाएगा कि ओलू का मतलब क्या होता है। लेकिन हम जिसको ओलू लिख के भेजे हैं उससे बैठ करके, उससे राय मशवरा करके पहले उसको हम बता दें कि देखो, जब हम और आप बात करेंगे पत्र के माध्यम से या फोन कॉल में, मतलब लिख करके जैसे भी बात करेंगे, तो क जो होता है ना, उसको हम लोग क ऐसे नहीं लिखेंगे, हम लोग क को जीरो बना देंगे या ओ बना देंगे, म को हम लोग एल बना देंगे और ल को हम लोग यू बना देंगे।
तो जब ऐसे लिखा मिलेगा तो तुम समझ जाना कमल की बात हो रही है, कोई और समझ ही नहीं पाएगा। मेन मकसद यही है कोडिंग करने का। अब चूंकि हूबहू परीक्षा में इस तरह की सवाल नहीं आती, लेकिन थीम यही है, यानी आपको करना यही है। तो रीजनिंग पढ़ने से यहाँ पे एक फ़ायदा आपको ये भी हो, होगा कि आप अगर चाहें तो एक अपनी भाषा भी बना सकते हैं जो सिर्फ आप और आपका कोई दोस्त ही समझ पाएगा, कोई तीसरा व्यक्ति नहीं समझ पाएगा। इसके लिए करना क्या होगा, आप अपने मित्र के पास बैठिए और पूरे क से ख, क से ग तक की एक लिस्ट बना दीजिए। क का मतलब ये, ख का मतलब ये, ग का मतलब ये, इसी तरह से जो स्वर हैं स्वरों का भी बना दीजिए, पूरी भाषा तैयार हो गई। अंग्रेजी में चाहते हैं अंग्रेजी का बना दीजिए, जहां ए लिखा रहेगा, जहां ए लिखा रहेगा उसका मतलब कि हम ऐसे कर देंगे, ये ए हो गया। जहां बी लिखा रहेगा उसको हम ऐसे कर देंगे, ये बी हो गया, है ना। जहां सी लिखा रहेगा इसका मतलब हम उसको ऐसे कर देंगे, ये सी हो गया। जहां डी लिखा रहेगा उसको हम ऐसे कर देंगे, ये डी हो गया। तो ये तो अपनी मर्जी से कोई चिन्ह बना लीजिए और फिर पूरी भाषा तैयार हो गई आपकी। लिखिए, कोई तीसरा जान ही नहीं पाएगा। तो चलिए आज हम सीखते हैं पहले टाइप में कि हमने हमको पहले टाइप में क्या पढ़ना है। दरअसल इसको हमने कुल चार भागों में बांटा है। चार भाग कौन कौन से हैं पहले ये देख लीजिए। तो कोडिंग और डिकोडिंग को हमने चार भागों में बांटा है। पहला letter coding, number coding, word coding और कंडीशनल कोडिंग। इन चारों के बारे में हम पढ़ेंगे। आज हम पढ़ेंगे लेटर कोडिंग। और लेटर कोडिंग में लेटर कोडिंग में कुल हम चार या पांच सवाल हल करवाएंगे और इन चार प्रश्नों के माध्यम से आप पूरी बात समझ जाएंगे, क्योंकि लगभग यही तरीका हर जगह अपनाया जाएगा। तो हम आज इसको लिखेंगे नहीं, क्योंकि लिखने में बड़ा समय वेस्ट होता है और अब रीजनिंग की कुछ सवालें बहुत ज़्यादा लिखने के लिए आएंगी, तो हम आपको बिल्कुल फोटो खींच कर देख दे रहे हैं, आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, आपको पढ़ने में भी सुविधा होगी। और हमको हमने उसको पहले से यहाँ पे लिख लिया है। तो अब हम डायरेक्ट इस सवाल को लगाएंगे। सवाल क्या है, किसी निश्चित कोड में काइनेटिक को T I C D K I N लिखा जाता है तो उसी कोड में मशीन को कैसे लिखा जाएगा। फिर चार विकल्प हैं, पांच विकल्प, हाँ पांच विकल्प हैं, उन पांचों विकल्पों में चुनना है कौन सा सही होगा। तो देखो कैसे करेंगे, आप बहुत अच्छे से देखिए, एक सवाल पूरी बात समझ जाएंगे। सबसे पहले लिखिए के kinetic, K I N E T I C, इसी को लिखा गया है T I C D K I N, इसको ये लिखा गया है। तो यदि इसको ये लिखा गया है तो मशीन को क्या लिखा जाएगा ये पूछ रहा है।
ठीक है, यानी इसको ये जो शब्द है काइनेटिक, काइनेटिक को लिखा गया है T I C D K I N, coding की गई है। तो इसी को देख करके आपको बताना है कि इसको क्या लिखा जाएगा। इन चारों पांचों में कोई एक होगा। तो देखो ध्यान से, अगर हम यहाँ पे जो टी है वो आ गया है यहाँ, आई आ गया है यहाँ और सी आ गया है यहाँ। इसी तरह से ये के चला गया है यहाँ, आई चला गया है यहाँ, एन चला गया है यहाँ, यानी स्थान परिवर्तित हो गए। पहले तीन वर्ड अंतिम के तीन वर्ड बन गए और अंतिम के तीन वर्ड पहले के तीन वर्ड बन गए, और जो बीच वाला है डी वो चेंज हो गया। ई कहीं ई नहीं है, ई पांचवा वर्ड होता है ई, तो ई के बाद एफ आता है लेकिन एफ नहीं है, ई के पहले वाला वर्ड है, तो एक घटा दिया गया है, ई के पहले आता है डी और डी लिखा गया है, यानी बीच वाले को घटा के लिखा गया है, बाकी को नहीं घटाया गया है, बाकी का स्थान परिवर्तित किया गया है। तो यही आपको यहाँ भी करना है। बीच का अक्षर है एच, तो एच मतलब आठवां अक्षर, आठवें अक्षर के पहले आता है सातवां अक्षर, और सातवां अक्षर क्या होता है जी। बस बाकी का आपको जो अंतिम में लिखा गया है I N E, इसको पहले लिख देना है, और पहले वाले जो लिखे गए हैं एम ए सी, इसको बाद में लिख देना है। तो आपका कौन सा विकल्प सही होगा, जिसमें है I N E G M A C, यानी कि दूसरा वाला सही है। मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो चलिए दूसरे सवाल देखते हैं। दूसरे सवाल है, किसी निश्चित कोड में रिलेटेड को E F U B R D क्यों लिखा जाता है, तो उसी कोड में रिटेन्स को कैसे लिखा जाएगा। पांच विकल्प हैं। तो related R E L A T E D, related को लिखा गया है E F U, E F U B K D Q, B K D Q. तो पूछ रहा है कि रिटेन्स को कैसे लिखा जाएगा, R E T A I N S, retains. क्या संबंध है, ध्यान से देखिएगा। यहां पे है आर, आर का मतलब होता है अठारहवां अक्षर। अठारह के आसपास क्या इसमें कोई अक्षर है? अगर हम क्यू की बात करें तो ये सत्रहवां अक्षर है।
यहाँ पे जो ई है ये पांचवा है, ये डी चौथा है, यानी कि यहाँ भी स्थान परिवर्तित हो रहा है ध्यान से अगर देखा जाए तो, लेकिन एक घटाकर लिखा जा रहा है। यानी आर 18 में एक घटाया गया, 17 आया, 17 का मतलब क्यों। इसी तरह से ई को भी घटाया गया एक, सब में एक ही घटाया जा रहा है। एल बारहवां होता है, ये ग्यारहवां है। ए, अब देखो यहाँ पर ए को मतलब जोड़ दिया गया है, यहाँ पे एक जोड़ा गया है। उसके अलावा देखो टी है, टी के बाद यू आता है, यानी यहाँ भी एक जोड़ा गया है। ई के बाद एफ आता है, यानी यहाँ भी एक जोड़ा गया है। डी के बाद ई आता है, यहाँ भी एक जोड़ा गया है। इसका मतलब पहले के जो तीन अक्षर हैं उन्हें इधर से लिखा गया है, तो यहाँ भी आपको जो पहले ये तीन अक्षर हैं उनको इधर से लिखना है। तो आर, आर अठारह, तो अठारह के पहले क्या आएगा? सत्रह, और सत्रह का मतलब होता है क्यों, ठीक। फिर ई, ई का मतलब पाँच, पाँच के पहले क्या आएगा? चार, और चार का मतलब होता है डी। फिर आता है टी, टी यानी कि बीस, बीस के पहले होता है उन्नीस, उन्नीस का मतलब क्या होता है? यस। ये तीनों हो गए। अब यहां से फिर जोड़ना शुरू हो गया है, जोड़ना शुरू, इधर घटाया गया, यहां से जोड़ा गया। देखो तीसरे अक्षर के बाद जोड़ना शुरू हुआ है इधर, तो ए के बाद क्या आएगा? बी, आई के बाद क्या आएगा? आई मतलब नौवां होता है तो दसवां जे, एन के बाद क्या आएगा? ओ, एस के बाद क्या आएगा? यस यानी कि उन्नीस, उन्नीस के बाद क्या आता है? बीस आता है, यानी कि टी आएगा। तो आपका उत्तर हो जाएगा रिटेन्स का T O J B S D Q, T O J B S D Q पांचवें विकल्प में है, यही आपका सही है। तीसरा प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, B A N K I, B A N K I N G banking, banking को लिखा गया है O B C L F M H, तो क्रिएटेड को क्या लिखा जाएगा? पांच विकल्प हैं, कैसे लगाएंगे देखिए, बड़े में लिखिए ज़्यादा समझ में आएगा। Banking, B A N K I N G, banking को लिखा गया O B C L, O B C L F M H, F M और एच। पूछ रहा है क्रिएटेड को क्या लिखा जाएगा? C R E A T E D, created.
ध्यान से अगर आप देखिए तो बी ए एन यानी कि अगर मैं नंबरिंग दे दूं तो दो, एक, चौदह, ग्यारह, नौ, चौदह और सात। आप यहाँ भी नंबरिंग अगर देना चाहें तो ये पंद्रह, दो, तीन, बारह, एफ का मतलब छः, एम का मतलब तेरह और आठ। अब अगर आप अक्षर से नहीं पकड़ पाते हैं तो आप आराम से अंकों से पकड़ सकते हैं। देखिए चौदह के बाद पंद्रह, एक के बाद दो, दो के बाद तीन, मतलब उलट दिया गया लेकिन बढ़ा कर लिखा गया। यहाँ पर एक जोड़ा गया है देखो, फिर यहाँ पर एक जोड़ा गया है देखो, फिर यहाँ पर एक जोड़ा गया है, उलट दिया गया, जोड़ा गया। यही पहले वहां भी कर लीजिए, तीन अक्षरों का, तीन अक्षरों का, पहला वाला यहाँ, दूसरा वाला यहाँ, तीसरा वाला पहले, और सब में एक एक जोड़ दो। ई के बाद हो जाएगा एफ, आर के बाद हो जाएगा एस, सी के बाद हो जाएगा डी, एफ एस डी। अब देखिए के का एल यानी बीच का, बीच में ही है लेकिन एक जोड़कर, यानी कि यहां से यहां तक जोड़ा गया है, तो ए में भी क्या जोड़ा जाएगा, एक जोड़ा जाएगा और क्या आ जाएगा, बी। बाकी के जो तीनों हैं उनमें घटा करके लिखा गया है, इसका यहाँ, इसका यहाँ और इसका यहाँ। तो एक घटा दीजिए, एक घटा दीजिए, एक घटा दीजिए, चार में एक घटाएंगे तीन आएगा, तीन का मतलब सी। पाँच में एक घटाएंगे चार आएगा, चार का मतलब डी। बीस में एक घटाएंगे उन्नीस आएगा, उन्नीस का मतलब यस। तो जिस विकल्प में F S D B C D S है वही आपका उत्तर हो जाएगा। तो दूसरा विकल्प बिल्कुल सही है। चलिए ऐसे ही अगले सवाल देखते हैं। चौथी सवाल है पी I L E को यदि एल I E P और एस टी ए आर को ए टी आर एस लिखा जाए तो एस ई एन डी को क्या लिखा जाएगा। पांच विकल्प हैं, पांचवें विकल्प में है इनमें से कोई नहीं। तो पहले हम यहाँ पे दो आधार बताए गए हैं, तो जब दो आधार बताए जाते हैं थोड़ा सा सरल हो जाता है। पी I L E, pile को लिखा गया L I E P, L I E P, ये पहली बात हो गई। दूसरी बात कह रहा है स्टार को ए टी आर एस लिखा गया, एस टी ए आर को ए टी आर एस लिखा गया, तो, तो सेंड को क्या लिखा जाएगा, एस ई एन डी को क्या लिखा जाएगा। देखो जो अक्षर यहाँ हैं वही सभी अक्षर यहाँ हैं, जो अक्षर यहाँ है वही सभी अक्षर यहाँ हैं। इसका मतलब जो अक्षर यहाँ है वही अक्षर यहाँ भी होगा। यहाँ अक्षरों में परिवर्तन नहीं हुआ है, स्थान में परिवर्तन हुआ है। स्थान में परिवर्तन का मतलब ये देखो, ये देखो, क्या ऐसे ही वहां भी हुआ है? अगर वैसे ही हुआ है तब तो ठीक है, वरना गलत है। जैसी तीर यहाँ लगी है क्या वैसी ही तीर वहां भी है? दोनों जगह सेम होना चाहिए। पहला वाला अंतिम में पहुंच गया, पहला वाला अंतिम में पहुंच गया। तो यही तीर सबसे इंपॉर्टेंट है। आप तीर लगाइए, जैसे यहाँ पे तीर लगाए हो वैसे यहाँ भी तीर लगा दो। ये देखो, तीसरा वाला पहले स्थान पे, पहला वाला चौथे स्थान पे, अंतिम वाला तीसरे स्थान पे, दूसरा वाला दूसरे स्थान पे। तो लिख दीजिए यहाँ पे एन ई डी एस। तो एन ए डी एस जिसमें है वही सही हो गया। तो आपका ये तीसरा विकल्प बिल्कुल सही है, एन ए डी एस। पांचवा और आखिरी सवाल है, यदि मदर को P Q W J H T लिखा जाए तो सिस्टर को क्या लिखा जाएगा? इसमें आपको चार विकल्प मिले हैं, कौन विकल्प सही होगा ये आपको देखना है। तो चलिए लिखते हैं, mother, M O T H E R, mother को क्या लिखा गया है? P Q W, P Q W J H T, J H T. देखिए आप चाहें ना तो सामने भी लिख सकते हैं, जो आपको सुविधा, आप चाहें तो इसको नीचे भी लिख सकते हैं। नीचे लिखेंगे तब भी तीर लगाना है, आगे मतलब आगे लिखे गए लिखे हैं तब भी आपको तीर ही लगाना है, बिना तीर लगाए काम नहीं होगा। अब यम कौन सा अंक होता है, मतलब किस नंबर पे आता है? तेरह नंबर पे आता है। पी कौन से नंबर पे आता है? सोलह नंबर पे आता है। तो अगर मैं इन दोनों की बात करूं तो दो जोड़ा गया है। फिर आगे देखिए पंद्रह, सॉरी यहाँ पे तीन जोड़ा गया है ना, तेरह तीन सोलह होता है। और ओ और क्यू के बीच में दो जोड़ा गया है, मतलब पंद्रह और दो सत्रह। इसी तरह से बीस में फिर तीन जोड़ा गया है। फिर इसी तरह से आठ दो दस होता है, दो जोड़ा गया। फिर इसी तरह से पाँच में तीन जोड़ा गया और फिर इसी तरह से दो जोड़ा गया और अठारह दो बीस हो गया। मतलब पहले वाले में दो जोड़ करके जो आएगा वो लिखा गया है, दूसरे वाले में, पहले वाले में तीन जोड़ा गया, दूसरे में दो, तीन दो तीन दो तीन दो तीन दो, ऐसे चल रहा है। तो आपको यही हाल वहां पे करना है। क्या पूछा है, सिस्टर को क्या लिखा जाएगा, S I S T E R क्या लिखा जाएगा। अब आपको तीर लगाने की जरूरत नहीं है, आप समझ ही गए। पहले वाले में तीन जोड़ो, यानी उन्नीस में तीन जोड़ो बाईस होगा। बाईस का मतलब क्या होता है, वी। अब हम ये उम्मीद रखते हैं कि आपको याद होगा पूरा कोडिंग, मतलब ए से जेड तक नंबर याद होगा। दूसरे वाले में दो जोड़ो, नौ दो ग्यारह होगा, ग्यारह का मतलब के। फिर तीन जोड़ो, फिर दो जोड़ो, फिर तीन जोड़ो, पांच में तीन जोड़िए आठ, फिर दो जोड़ो, तो के वी बी एस टी होना चाहिए। किस विकल्प में है के, मतलब वी के V B S T, V K V B S T पहले ही विकल्प में है, तो आपका पहला विकल्प बिल्कुल सही हो गया। तो यानी कि आपको जो प्रश्न दिया है पहले उसको चेक करना है कि उसका किस तरह से रूपांतरण हुआ है, कितना कितना जोड़ा गया है या कितना कितना घटाया गया है। ठीक उसी तरह से आपको जो करना है उसमें भी वही करना है, कोई और नहीं करना है, और कोई ना कोई विकल्प जरूर मिल जाएगा। तो आज जो पहला टाइप था आपका कि लेटर कोडिंग, यानी अक्षरों की कोडिंग करना, मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे। अब अगर समझ गए हैं तो आपके सामने स्क्रीन पर दो प्रश्न हैं, इनका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।